हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel facts assumptions and stories में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ अनोखे Facts के बारे में बात करूंगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन पर जाकर ऑल ऑप्शन पर क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर वन, फ्रेंड्स, आपने कई बार फलों के ऊपर स्टिकर लगे देखे होंगे। इन स्टिकर के ऊपर कुछ कोड्स होते हैं। असल में इन कोड्स को देखकर आप उस फल को कैसे उगाया गया है के बारे में पता कर सकते हैं। अगर किसी फल या सब्जी पर लगे स्टिकर पर फाइव डिजिट कोड हो और वह नाइन से शुरू हो तो इसका मतलब है कि वह हेल्दी और नेचुरल है। अगर फाइव डिजिट कोड एट से शुरू होता है तो इसका मतलब है कि यह फल या सब्जी आधा नेचुरल है और आधा पेस्टिसाइड से तैयार किया गया है। अगर कोड फोर डिजिट का है और फोर से शुरू होता है तो इसका मतलब है इसे पेस्टिसाइड से तैयार किया गया है और यह खाने के लिए उतना सेफ नहीं है। फैक्ट नंबर टू, Jelly fish पानी में पाए जाने वाला एक अनोखा जीव है। Jelly fish में दिमाग, लंग्स और हार्ट नहीं होता। इसका शरीर 98% तक पानी से बना होता है। यदि किसी Jelly fish को पानी से बाहर धूप में रख दिया जाए तो वह कुछ देर में ही भाप बनकर उड़ जाती है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन पर जाकर ऑल ऑप्शन पर क्लिक करें। Fact number three, gate tower building 16 मंजिला ऑफिस बिल्डिंग है जो जापान के ओसाका सिटी में मौजूद है। यह जापान में पहली ऐसी बिल्डिंग है जिसमें से हाईवे निकलता है और वहां की सरकार इसके लिए बिल्डिंग ओनर को किराया भी देती है। फैक्ट नंबर फोर, आजकल ज्यादातर लोग क्रेडिट कार्ड का यूज करते हैं। कई लोग तो अपने पास दो या तीन क्रेडिट कार्ड्स भी रखते हैं। पर आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि वॉल्टर कावानाग नामक व्यक्ति के पास 1497 क्रेडिट कार्ड्स हैं, जिसमें से 800 कार्ड्स वैलिड हैं। इस वजह से वॉल्टर का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। इसके अलावा वॉल्टर को सबसे लंबा वॉलेट रखने के लिए Mr. Plastic Fantastic का खिताब भी दिया गया है। सबसे हैरान करने वाली बात तो यह है कि वॉल्टर की पॉकेट का वजन 17 केजी है, जिसमें वह अपने सारे कार्ड्स रखते हैं। अगर वीडियो में दिए गए Facts आपको अच्छे लगे हों और आप ऐसे ही और भी interesting facts जानना चाहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।